नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है कुणाल और आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश drug inspector एग्जाम के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं Notification बहुत पहले ही आ चुका है, पर आपको आज मैं इस वीडियो के द्वारा सिलेबस और कौन सी किताबें और क्या स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी है अगर आप इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आज हम इस बारे में चर्चा करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से जाके नीचे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके की वीडियो आपको और मिलते रहे। चलिए बात करते हैं MP drug inspector exam की, जो कि 2022-23 का एग्जाम है। उसका अगर आप फॉर्म भरने जाएंगे तो आपको पोस्ट कोड 19 आपको सिलेक्ट करना रहेगा। SC ST candidates के लिए 250 रुपए का फॉर्म है और OBC और जनरल कैटेगरी के लिए 500 रुपीज का ये फॉर्म है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके सिलेबस की। तो सिलेबस इसका बहुत ही डिफरेंट है। डिफरेंट में सबसे पहले आप बात करेंगे कि पार्ट 1 जो कि नॉन टेक्निकल पोर्शन रहेगा जिसमें 100 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे और सेकंड पार्ट रहेगा टेक्निकल जिसमें 100 मार्क्स के आपके पास क्वेश्चन आएंगे। चलिए डिटेल में देखते हैं कि सिलेबस का क्या डिवीजन रहेगा। तो देख सकते हैं आप, आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है पार्ट 1 जिसमें general knowledge, Hindi, English, science, maths, computer awareness और रीजनिंग एबिलिटी के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, जिसका टोटल वेटेज रहेगा 100 मार्क्स। और इसमें फार्मा पोर्शन जो रहेगा वो 100 मार्क्स का रहेगा, जिसमें आप देख सकते हैं pharmaceutical technology subject, analysis, pharmacology, toxicology, microbiology, pharmacognosy, hospital and clinical pharmacy, medicinal chemistry, anatomy, physiology, jurisprudence, biopharm और बायोटेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ये रहेगा overall syllabus of this exam. चलिए बात करते हैं। अब आपने जब सिलेबस देखा होगा तो आपका दिमाग चकरा गया होगा कि इतना सारा सिलेबस है, एग्जाम जो है वो फरवरी में है, तो कैसे हम तैयारी करें, क्या स्ट्रेटेजी प्लान करें। तो चलिए कुछ नहीं करना है, क्योंकि अब देखो 44 ही पोस्ट है, तो अब आपका दिमाग और ज्यादा खराब हो गया होगा कि यार सिर्फ 44 पोस्ट है और एग्जाम में बहुत बड़ा सिलेबस है, तो हम उसको कैसे कवर अप करें। तो चलिए हम बात करते हैं कि कौन कौन सी किताबें आपको फॉलो करना रहेगी अगर आप इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। तो मैं आपको पहले नॉन टेक की बुक्स बता देता हूं कि नॉन टेक के लिए आपको कौन कौन सी किताबें फॉलो करना चाहिए। तो आप जनरल नॉलेज के लिए लूसेंट फॉलो कर सकते हैं, हिंदी के लिए भी आप लूसेंट फॉलो कीजिए। अगर आप मैथ्स के लिए ट्राई कर रहे हैं तो आप मैथ्स के लिए RS Agarwal book के लिए भी देख सकते हैं, इंग्लिश के लिए भी आप लूसेंट बुक परचेज कर सकते हैं। स्पीडी की एक करंट अफेयर की बहुत अच्छी किताब आती है, अगर आप करंट अफेयर के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो इस बुक को आप रेफर कर सकते हैं। व्यापम के पुराने पेपर्स जो हैं उसके लिए आप रीजनिंग उतना बस काफी है। अगर आपने व्यापम के पुराने पेपर सॉल्व कर लिए रीजनिंग के लिए उतना सफिशिएंट रहेगा, तो आप व्यापम की तर्क शक्ति जो कि पुणेकर पब्लिकेशन की आती है आप वो भी परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट, कंप्यूटर के लिए आप पुणेकर की जो पुरानी सॉल्व्ड क्वेश्चंस आते हैं, आप वो भी सॉल्व कर सकते हैं। तो this is all about non technical part. और 2017 में ये वैकेंसी लास्ट आई थी, राइट, उसका सिलेबस हमने अभी डिस्कस किया है आपके सामने। अब अपन आगे चलते हैं कि फार्मा के लिए आपको कौन कौन सी किताबें रेफर करनी है। याद रखिए जितनी भी बुक्स हम यहाँ मेंशन कर रहे हैं उन सभी बुक्स का डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो अमेजन और फ्लिपकार्ट पे सारी किताबें अवेलेबल हैं, जो कि एक अच्छे रेफरेंस बुक के कंटेंट में आती हैं। तो चलिए फार्मा बुक्स में मैं आपको एक सबसे अच्छी किताब बताता हूँ। अगर आपने ये बुक सुनी होगी, career as a drug inspector, जो कि कैरियर पब्लिकेशन की है, ये एक अच्छी किताब है। इसमें पूरे इंडिया के drug inspector के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे विथ सॉल्व्ड आंसर्स। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपन फार्माकोलॉजी के लिए सबसे बेस्ट किताब है वो उसका नाम है केडी त्रिपाठी, इसका लेटेस्ट एडिशन 8th addition है। नेक्स्ट अगर आप एनालिसिस की बात कर रहे हैं तो निराली प्रकाशन की कस्तूरे बुक आप फॉलो कर सकते हैं, इतना सफिशिएंट रहेगा। इसके अलावा अगर आप स्पेक्ट्रोस्कोपी की बुक की बात करें तो आप वायर शर्मा ले सकते हैं। फार्माकोग्नोसी के लिए आपकी जो रामबाण किताब है जिसका नाम है सीके कोकाटे, आप वो देख सकते हैं। NK Jain for microbiology, Liebermann Lechman industrial pharmacy के लिए, बायोफार्म सब्जेक्ट के लिए आप ब्रह्मांडकर का यूज कर सकते हैं। एक और कॉम्पिटेटिव की वस्तु जीव विज्ञान की बुक आती है, अगर आप ये फॉलो करना चाहें तो आप इसको भी देख सकते हैं। जूरिस्प्रूडेंस के लिए निराली प्रकाशन की BS Kuchekar book आती है और हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मासिस्ट की AV Yadav की जो बुक है वो सबसे अच्छी किताब है। आप इन बुक्स को पढ़कर आप प्रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि आपको स्ट्रैटेजी क्या क्या फॉलो करना रहेगी। तो देखिए स्ट्रैटेजी में मैं आपको बता देता हूं कि क्या स्ट्रैटेजी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आप देखें आपके पास दो सब्जेक्ट हैं, नॉन टेक और टेक्निकल, दोनों सब्जेक्ट्स हैं। नॉन टेक में आपको डेली 2 टॉपिक्स को कवर कर लेना चाहिए। अगर आप डेली 2 टॉपिक करते हैं तो आप ऑटोमेटिकली 90 डेज में पूरा सिलेबस कवर कर चुके होंगे। साथ साथ आपको डेली प्रैक्टिस करना रहेगी एमसीक्यूज की। एमसीक्यूज के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसमें हम डेली एमसीक्यूज डाल रहे हैं, आप वहां जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और आपको नोट्स की जरूरत पड़ेगी, अगर आप नोट्स खुद के नोट्स बनाएंगे वो बहुत ज्यादा आपके लिए फायदेमंद रहेगा। टेक्निकल के लिए आप कुछ मत कीजिए, जितनी भी रेफरेंस बुक्स हैं उन रेफरेंस बुक को आप फॉलो करते जाइए। क्लासिफिकेशन, जैसे केडीटी के अंदर क्लासिफिकेशन था, आप क्लासिफिकेशन को फॉलो करते जाइए। और जैसा कि मैंने कहा आपको नोट्स बनाना रहेंगे खुद के, आप खुद के नोट्स बनाएंगे तो वो आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। ठीक है, तो that is all about strategies, books and syllabus. तो अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप drug inspector के लिए प्रिपेयर करने के लिए एक अच्छी कोचिंग देख रहे हैं तो आप इस कोचिंग में जाकर अपना Batch Join कर सकते हैं। Join करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, नीचे एक लिंक दिया है उसमें आप जाकर इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको इनका कांटेक्ट नंबर भी मेंशन्ड है। तो that is all about. तो इसके आगे डिस्कस करते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.